कर्नाटक चुनाव नतीजों से कांग्रेस उत्साहित है। आपको बता दें कि आरटीडीसी चेयरमैन dharmendra rathore ने कर्नाटक जीत को जनता की जीत बताया है। उन्होंने कहा है कि पहले हिमाचल प्रदेश और अब कर्नाटक में कांग्रेस ने जीत हासिल की है। राजस्थान में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर राठौड़ ने कहा कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसलिए अब जनता बीजेपी के झूठे वादों का इंतजार नहीं करेगी।
जब मौजूद हैं आरटीडीसी के अध्यक्ष dharmendra rathore जी के साथ और चलिए हम उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से लगातार जो कांग्रेस सरकार है उसकी अध्यक्षता में और कांग्रेस सरकार के आने से जो आरटीडीसी ने एक नया रुख बदला है, आरटीडीसी की जो प्रगति है उसको पंख लगे हैं, तो किस तरीके से जो आने वाले चुनावी समय रहेगा उसमें ख़ास तौर पर जो कांग्रेस है उसका क्या कुछ स्थिति रहने वाली है, क्या कुछ तैयारियां की जा रही है। जी सर, मैं आपसे जानना चाहूँगी।
देखिए, जिस दिन मैंने आरटीडीसी के चेयरमैन का पदभार संभाला उस दिन आरटीडीसी का क्या हाल था ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको पता था।
जी। जी।
और बहुत ही चुनौतीपूर्ण कार्य था, लेकिन मेरा हमेशा ये टारगेट रहा है, मेरा अपना एक पैशन रहा है कि चुनौती जब मिलती है तो उससे बहुत कुछ सीखा जाता है और चुनौतीपूर्ण काम को जितनी खूबसूरती से किया जाए उतना ही उस काम का महत्व भी बढ़ जाता है।
जी। जी। एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जैसा कि हिमाचल में जो चुनाव हुए थे वहाँ पे भी कांग्रेस ने जो अपनी कुर्सी है वो जमा ली है। उसके बाद अभी अगर हम लोग बात करें कर्नाटका चुनाव की तो कांग्रेस ने वहाँ पे भी जो बीजेपी सरकार है उसको लगभग मतलब हम ये समझ लें कि गिरा दिया है। तो इसी तरीके से आपको क्या लगता है कि कांग्रेस का इस बार किस तरीके से रुख रहने वाला है, क्या कुछ ashok gehlot स्पेशली अगर मैं पॉलिसीज़ की बात करूँ या फिर जो नया बजट की मैं अगर बात करूँ तो क्या कुछ इस बार राजस्थान सहित पूरे देश में कांग्रेस का रुख रहने वाला है?
देखिए, काठ की हांडी एक ही बार चढ़ती है, बार बार नहीं चढ़ती है।
जी। जी।
मोदी जी ने, बीजेपी ने देश को जो झांसे दिए, युवाओं को रोजगार दूंगा, नहीं दे पाए, महंगाई को कम करूंगा, नहीं कर पाए,
जी। जी।
देश को मतलब पूरा देश को ये कहा कि देश को विश्व में गुरु बना देंगे, वो हालात हम देख ली।
बिल्कुल।
यानी मोदी जी ने, बीजेपी ने जो झांसे दिए उससे देश त्रस्त हो गया। केवल उन्होंने हिंदू मुसलमान करके और इस स्टाइल से वो एक बार प्रधानमंत्री बन गए, दोबारा बन गए।
जी।
अब देश सारी सच्चाई जान गया है कि जो देश के बुनियादी मुद्दे हैं, शिक्षा का क्षेत्र है, मोदी जी ने कुछ नहीं किया, चिकित्सा के क्षेत्र में कुछ नहीं हुआ। हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय ashok gehlot जी ने जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स लाए देश में, वो पूरे देश में कहीं भी किसी भी राज्य में नहीं है।
जी।
हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और हेल्थ स्कीम तो शायद दुनिया में भी कहीं नहीं है ऐसी स्कीम है। 25 लाख का मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। मैं यूरोप भी घूम के आया, यूरोप के मैं तीन कंट्री, स्पेन, फ्रांस और स्विट्जरलैंड, तीन जगह गया, वहाँ भी मैंने पता किया 25 लाख का बीमा जो सरकार प्रीमियम भरे वहाँ भी नहीं है। देश में तो कहीं होने का मतलब ही नहीं है। आने वाला समय राजस्थान के लिए जो नवाचार राजस्थान में हुए हैं, ये उम्मीद करते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री ashok gehlot जी के नेतृत्व में कांग्रेस की सरकार राजस्थान में भी बनेगी।
तो देखिए, हमने बात की आरटीडीसी के अध्यक्ष dharmendra rathore से कि किस तरीके से जो कर्नाटका के जो चुनाव रहे उसके बाद हमारे जो देश है उसके अंदर जो कांग्रेस सरकार की जो एक बहुमत रहने वाली है और किस तरीके से मजबूती से कांग्रेस सरकार इस लड़ाई को लड़ने वाली है। कैमरामैन मुकेश मीणा के साथ प्राची सैनी, सच बेधड़क, जयपुर।